फोर्शोर रोड पर जूट पिल में आग लगने की घटना के बाद 24 घंटे के अंदर हावडा में एक बार फिर आग लगने की भ्यानक घटना हुई है इस बार हावडा के घुसरी में एक प्लास्टिक गोदाम में भीशन आग लग गई देखते ही देखते आग तेजी से फैल गई चूंकि गोदाम में प्लास्टिक के सामान थे इसलिए आग ने फौरण विक्राल रूप ले लिया और पलक जपकते ही पूरा गोदाम धूधू क कर जनने लगा जिस से इलाके में कोहरा मजग गया मुकामी लोगों को आग के भैलने और दूसरे घरों को अपनी चपेट में लेने का डर सताने लगा था आग लगने की खबर मिलते ही दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुँच गई हावडा में बार बार आग लगने की और शोर रोड पर एक जूट मिल में भी भ्यानक आग लगने की घटना हुई थी अगुन की बाब लागने जानी ना शागले थवर पेलां आगुन लेगे छे तार परें का ब्रमकल पुलीस नवाई खवद्ध्य वाला सब्सक्राइब आगुन ता लेगे छे आड़ा प्लास्टिक काज होए पुई करकाना आठे पाते तो उन्हें कुलो करकाना आठे अगुन खाना याचे सब खोती होई नहीं अन्यक्ताई कार खाना आगुन लेगे छे यह एकुन आगुन कंट्रोल आचे अगुन ता तिम्टेस निभी फेला नहों होए छे श्वकाले खवर पावा गा शीलो जेखने प्लास्टिक इर मेंट्रिकल चाछे शेखने लेगे छ आगुन लाक्षे आखनो बढ़ा आचे ने टा आगुन ता निभे जाक तार पर जाला देखेचे पोथोम तारा कुन्टा बोलते पारवे यहला कार मामीचा बोलचे एखने बियाई निशार यहाँ तो गनो लाइक से गुनुन देख्षी आमना एवारे शववाई के आमनोच दिछी यह जे खाना ही होथचे नोटीज दिछे मानुशे आवार करा हुथचे तार परेव मानुश भूथचे ना आपना नाम के सार राण्यन कुमार घोस्ट डिविशनल फायर आवी सार हावडा आमार स्वरंग्याद से और सी स्टेशन आवी सार पोदीप पत्रो हावडा फाय स्टेशन बान वाट सार